नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है आज है 17 सितंबर दिन रविवार खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर आज है विश्व कर्मा ज्रेंती जाने सुब मूरत बिहार के 31 जिलो में होगा खेलो इंडिया स्मॉल सेंटर बिहार में डेंगू का मिला नया वेरियन हेल्प लाइन नमबर जारी चंद्रियान तीन सुझड़े 10 सवालों का जवाब दे कर जीते नगत पुर्सकार भारत और श्रिलंका के बीच एसिया कब 2023 का फाइनल आज अब चली बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 पड़ी खबरों के ओर वस्तार से SBI में 442 पदों पर निकली भरती भारतिय स्टेट बैंक यानि की SBI के दोरा मैनेजर और स्पिसलिस्ट ऑफिसर के 442 पदों के लिए भरती निकाली गई है ऐसे में एकचो कुमिद्वार जो इसके लिए आविदन करना चाहते हैं वह SBI की आधिकारिक वेबसाइट SBI.co.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं बतादे किसके लिए आविदन करने के अंतिम तारिक 6 ओक्टूबर 2023 तक नरधारित की गई है इसके लिए अगर सैचनिक योगिता की बात करे तो दोनों पदों के लिए अलग-अलग योगिता नरधारित की गई है ऐसे में एकचो कुमिद्वार इस संबन में जानकारी लेने के लिए जारी किये गए अधिसूशना को देख सकते हैं बता दे किस भर्ती के लिए आवेदन करने के शिरवात बीते दिन यानि 16 सितंबर से हुई है आज यानि कि 17 सितंबर के दिन को विश्वकर्मा जेनती के रूप में मनाया जाता है बता दे कि आज के दिन कारीगर फरनीचर बनाने वाले बुनाई मसीनरी और कार खानों से जड़े लोग भगवान विश्व कर्मा की उपासना कर और जारों और उपकर्णों की पूजा करते हैं भगवान विश्व कर्मा को स्रिस्टी का पहला इंजीनर और सिल्पकार माना जाता है आज के दिन को लेकर ऐसी मानता है कि भगवान विश्व कर्मा की पूजा करने से कारोबार में विदी होती है और व्यक्ती की कला में निखार आता है महीं अगर हम इसके सुब मूरत की बात करें तो पंचांग के अनुसार सुभा 7 बच कर 50 मिनट से 12 बच कर 26 मिनट तक पूजा का सुब मूरत है महीं दोपहर में पूजा का सुब मूरत पंचांग के अनुसार दोपहर 1 बच कर 58 मिनट से दोपहर 3 बच कर 30 मिनट तक रहेगा बिहार के परटर में आज हम बात करेंगे विक्रम सिला विश्विद्याले के बारे में बिहार प्रांत की भागलपुर जिले में स्थित विक्रम सिला एक अंतराश्य ख्याती का सिक्षा केंद्र रहा है विक्रम सिला के महा विहार के स्थापना नडेश धर्मपाल ने करवाई थी यहां 160 विहार तथा व्याख्यान के लिए अनेक कक्ष बने हुए थे धर्मपाल के उत्राधिकारी 13 सताब्दी तक इसे राजकिय सनक्षन प्रदान करते रहे परिनाम सुरू विक्रम सिला लगभग चार सताब्दीयों से भी अधिक समय तक अंतराश्ट्रि ख्याती का विश्यविध्याले बना रहा विश्यविध्याले में अध्यन के विसेश, विसेव, वियाकरन, तर्कसास्र, मिमान सा, तंत्र, विधिवाद आदी थे आचारियों ने दिपंकर श्रिग्यान को नाम सरवातिक उलेखनीय है जो इस विश्यविद्याले के कूल पती थे कहा जाता है कि बक्तियार खिलजी नामक मुस्लिम आक्रमनकारी ने सन 1193 के आसपास इसे नस्ट कर दिया था वर्तमान समय में विश्यविद्याले के भगनावशेश को देखकर इसके गौरवशाली अतीत और विख्याती की अनुभती कर सकते हैं भारत और श्रिलंका के बीच एसिया कप 2023 का फाइनल आज आज यानिकी 17 सितंबर को कोलंबो के प्रेमदासा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में भारत और श्रिलंका के बीच दो पहर तीम बज़े से एसिया कप 2023 का फाइनल मुकाबला खेला जाना है एक तरफ जहां आज भारती टीम रोहिस सर्मा के निदतुमी 8 वी बार श्रिलंका के खिताब अपने नाम करने के लिए मैदान में उतरेगी तो वहीं दूसरी ओर स्रिलंका, दाशुन, सनाका के निदतुमी 7 वी बार श्रिलंका का खिताब जीतना चाहेगी इसके लावा इसकी लाइव स्ट्रिमिंग डिस्नी प्लस होटस्टार अप पढ़ोगी बतादी कि आज के इस मुकाबले में दोनों टीमों के लिए बीच हाई वोल्टेस का मुकाबला देखने को मिल सकता है बिहार के 38,000 एकर में होगा ड्रोन से कितना सक चिरकाव करने का लक्षे रखा गया है इसके लिए सरकार के ओर से एजनसी का चेहन किया जाएगा जो ड्रोन परिचालन का काम करे बतादे किस कारी को करने के लिए सरकार के ओर से प्रती एकर 250 रुपे अनुदान के रूप में दिये जाएंगे आपकी जानकारी के लिए बतादे कि सभी जिलों में 11001 चितर में कीतना सक का चिरकाव किया जाएगा वहीं इससे संबन्ध सूशना चितर के लोगों को 24 घंटे पहले दे दी जाएगी अगर ड्रोन से कितना सक का चिरकाव किया जाता है तो किसानों के स्वास्ते पर कितना सक का प्रभावर नहीं पड़ेगा और साथ ही पानी और श्रम की भी बचत होगी राजे के इंजिनेरिंग पॉलिटेक्निक कॉलेजों में होगी ये प्रतियोगिताएं विज्यान प्रावेदे की एवं तकनी की सिक्षा विभाग के सचीव लोकेश कुमार सिंग के दोरा राजे के सभी इंजिनेरिंग पॉलिटेक्निक कॉलेजों में खेल कूत, निबंथ, पेंटिंग और बाद विवाद प्रतियोगिताओं का आयूजन करने के लिए दिशा नर्देश दे दिया गया है बता दिक इस पत्र में यह भी लिखा गया है कि संस्थान के इस्तर पर प्रतियोगिता का आयूजन एक औक्टूबर से 15 नमबर के बीच किया जाए वहीं प्रमंडल इस्तर पर प्रतियोगिता का आयूजन 15 नमबर से 15 दिसंबर तक किया जाएगा इसके बाद जिन चात्रों का चयन प्रमंडर अस्तर पर होगा उन्हें 15 से 31 दिसंबर तक राज्य अस्तर पर आयोजित होई प्रतियोगिता में भाग लेने का मौका मिलेगा वहीं जीतने वाले को फुर्सकार भी दिया जाएगा बता दे किसके आयोजन को लेकर इंजिनरिंग कॉलेजों को 8 लाक रुपए तो वहीं पॉलिटेखनी कॉलेजों को 6 लाक रुपए दिये जा रहे हैं इसके लावा प्रमंडर अस्तर पर आयोजन के लिए अलग से 10 लाक और राज्य अस्तर के लिए 20 लाक रुपए दिये जाएंगे बिहार के 31 जिलों में होगा खेलो इंडिया स्मॉल सेंटर अब बिहार भी खेल में पीछे नहीं रहा है यहां के खिलारियों के दौरा भी राज्य से लेकर राश्ट्री अस्तर तक के खेलों में अपना पर्चम लढ़ाया जा रहा इसी कड़ी में अब बिहार में बहुत जल्दी राश्ट्री अस्तर के विवन खेलों का आयोजन होने बाला है जिसमें देश के अलग-अलग राज्यों के खेलारी भाग लेंगे बता दे के आयोजन ऑक्टूबर से फरवरी तक होने बाला है महीं बिहार राज्य खेल प्राधिकर रविंदरन संक्रन के दोरा जानकारी देते वे बताया गया है कि राज्य के एक्तसजिलों में खेलों इंडिया के तहत स्मॉल सेंटर के शिरवात की जाएगी जिसमें कुल 17 खेलों की ट्रेनिंग दी जाएगी ऐसे में इन खेलों की ट्रेनिंग देने के लिए जल्दी पुराने वरिये खिलारी या N.I.S. सर्टिफाइड खिलारियों की निपती की जाएगी जिसमॉल सेंटर में जिन 17 खेलों की ट्रेनिंग दी जाएगी उनमें आर्चरी, एथलेक्टिक्स, बैडमेंटन, साइकलिंग, फिंसिंग, फुटबॉल, हौकी, कबड़ी, खोखो, रगभी, सेपक, टक्राओ, टेबल तेनिस, ताइकवांडो, वेट लिफ्टिंग, रिसलिंग और वूसू सामिल है बिहार में डिंगु का मिला नया वेरियंट, हल्प लाइन नमबर जारी बिहार में डिंगु के मामलों में लगातार बढ़ुतरी होती जारी है ऐसे में मामलों को लेकर अब स्वास्त विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में आ चुका है लेकिन इन सब के बीच अब तक बिहार में डिंगु के चार नये वेरियंट मिल चुके हैं जिसमें D.E.N.B. एक से तीन मरीज पिर्थ है तो वहीं D.E.N.B. दो से दो मरीज, D.E.N.B. ती से सात मरीज और D.E.N.B. चार से एक मरीज पिर्थ है जहां 24 घंट एलाज की सुधा उपलब्ध करवाई जारी है और इसके अलावा एक हेलप लाइन नंबर 0612-2951964 भी जारी किया गया है जहां संपर्ख कर मदद लिया जा सकता है और साथ ही अस्पतालों में बेड, बलड बैंकों में प्रेटलेट्स की उपलब्धता संबधित जानकारी हासल की जा सकती है सरकारी स्कूलों से गायब 34 सक्षकों का काटा गया वेतन प्रकरन सक्षा पदाधिकारी की रिपोर्ट के आधार पर जिला सक्षा पदाधिकारी रजनीकान प्रवीन के दौरा बिना सूशना दिये स्कूलों से गायब रहने वाले 34 सक्षकों का एक दिन का वेतन काट लिया गया है और साथ ही इसका स्पस्टी करन भी मागा गया है ऐसे में अगर सक्छकों को जवाब संतोज जनक नहीं पाया जाता है तो विभागिये काडवाई भी सुनशित करने की बात कही गई है D.E.O. के द्वारा कहा गया है कि अनाध्रकृत रूप से सक्छकों के द्वारा अनपस्थित पाया जाना अपने कर्तवयों का नुपालन निस्था पुरवक नहीं करना सुच्छा चारिता बरतना कारी के प्रती लापडवाही वड़ी अधिकारी के आदेश का उलंगर वस सरकारी आदेश का पालन नहीं करने से सम्मध्यत सक्छकों से स्पस्टी करन मांगी गई है विहारी बोथरे में आज हम बात करेंगे आफ्ताव सेट के बारे में सेथ ने अपनी सकूली से चा दून सकूल से पूरी की इसके बाद उन्होंने दल्ली विशेविद्ध्याले के सेंट स्टीफं कॉलिस से इतिहास में बीए ऑनर्स की पढ़ाई की ये विदेशी सेवा में सामिल हुए वजापान, माइक्रोनेसिया, विर्तनाम और ग्रीस में भारतिये राजदू थे भारत के विदेश मंत्राले में शामिल होने के बाद उन्होंने वेरूत, काहिडा और जकार्ता में दूतावासो और कराची और हैंबर्ग में वानेचे दूतावासो में सेवा की उन्हें 2015 में ग्रैड काडन ओफ द ओर्डर ओफ द राइजिंग सन से समानत किया गया था भारते रिजर्फ बैंकों के दौरा दिये गए नर्देश के बाद बिहार के बैंकों के दौरा अंकलिम्ड मनी का खाताधारी या उनके नौमिन को खोजने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है जिसके तहत अब तक बिहार के बैंकों के द्वारा कुल 317 अंक्लिम्ड खाता धारी या उनके नौमिन को खोज निकाला गया है और उन्हें कड़ी 10 करोर रूपे का भुकतान भी किया गया है आपकी जानकाली के बता दी कि बिहार के जिस खाते में सबसे जादा अंक्लिम्ड मनी पड़ी है और राजे सरकार का 47 खाता है जिसमें कड़ी 32 करो रूपे अंक्लिम्ड मनी के रूप में पड़े हुए है मालमों के बिहार में मौझूद SBI बैंक के दोड़ा कुल 201.87 करो रूपे अंक्लिम्ड मनी खुजा गया है वहिसके लावा PNB ने 90.01 करो रूपे, ICICI बैंक ने 4.48 करो रूपे, इंडनस बैंक ने 0.52 करो रूपे और बैंक ओफ मराश्टर ने कुल सुने दिसम्लो एक एक करो रूपे अंक्लिम्ड मनी के रूप में खुजा है तमिलनाडू में बंधक बने 6 बिहारी मजदूरों को कराया गया मुक्त जहानाबाद SDP और आजीव रंजन सिंग के दोरा दी गए जानकारी के नुसार जिला प्रशासन के समक्ष एक मामला आया था जिसमें कहा गया था कि कुछ बिहार के युवक को तमिलनाडू में बंधक बना लिया गया है और उन्हें छोड़ने के एवज में रूपय की दिमाइन की जा रही जिसके बाद जब इस मामली की तहकीकात की गई तो यह जानकारी निकल कर सामनी आई कि वे लोग तमिलनाडू में है इसके बाद वहां की पुलिस से संपर्थ किया गया और वहां के एसपी से बात की गई उन्होंने बताया के द्वारा बताया गया है कि बंधक बनाने वाले आरोपी को गरफतार कर लिया गया है जिनसे अभी पूछताच की जा रही और उन्छे लोगों को मुक्त करा दिया गया है तमिलाडू पुलिस ने बताया कि उनके बीच काम दिलानी को लेकर विवाद हुआ था फिलाल वहां के पुलिस इस मामली की जाच कर रही है बता दे कि हमामला जहानाबाद जले के महबदा सुरंगापुर गाउं का है चंदरियान तीन से जुरे 10 सवालों का जवाब दे कर जीते नकत पुरुसकार चंदरियान तीन में काम्याबी मलने के बाद भारत सरकार के दौरा एक कुछ पेस किया गया है जिसमें भाग लेने वाले उमिद्वारों को 300 सेकेंड में कुल 10 तवालों के जवाब देने होंगे वहीं सही जवाब देने वाले प्रति भागी एक लाख रुपे तक का नगत पुरुसकार जी सकते हैं वही quiz में भाग लेने वाले प्रतिभागी को certificate मिलेगा ऐसे में जो भी लोग इस quiz में भाग लेना चाहते हैं वह isro quiz.mygov.in पर जाकर अपना account बनाकर भाग ले सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दिए किस प्रतियोगिता में प्रथम पुरुसकार के रूप में एक लाक रुपे, दुइत्य पुरुसकार के रूप में 75,000 रुपे, तृत्य पुरुसकार के रूप में 50,000 रुपे उसके बाद 100 सर्वस्टिष्ट प्रदर्शन करने वालों को 2,000 रुपे और उससे अगले 200 वेस्ट पुरुसकार को 1,000 रुपे का सांत्वना पुरुसकार दिया जाएगा बीटा एरपोर्ट के लिए मिली 134 एकर जमी बीटा में एरपोर्ट का नर्मान हो सके इसको लेकर जिला प्रशासन के दौरा 134 एकर भूमी पर अधिगरहन कर लिया गया है और साथ ही इस 134 एकर जमीन में से पहले चरण के तहत 126 एकर जमी जिला प्रशासन की ओर से एरपोर्ट ऑथोरिटी को सौप दिया गया है वहीं बाकी बचे आठेकर जमीन को भी देने का प्रोसस चारी है बतादे कि इस जमीन के मिलने के साथ ही एरपोर्ट टर्मिनल विल्डिंग बनाने की कवायत शुरू हो जाएगी फिलाल एन नर्मान एजनसी के चैन का काम चल रहा और अब जल्दी भवन नर्मान के लिए निवदा भी जाड़ी की जाएगी बतादे कि संबर्द में अधिकाडियों का कहना है कि पहले चरण में टर्मिनल भवन का नर्मान कारे होगा मालमों के बीटा में एरपोर्ट के निर्मान के लिए भूमी अधिग्रहन के अधिसूशना वर्ष 2017 को चारी की गए थी हलाके बीच में कई परिशानियों का भी सामना करना पड़ा बांका में वाहन चेकिंग के दोरान विदेशी सराब जब बिहार में पुन रूप से सराब बंदी है से तो हम सभी वाकिफ है लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें सराब तसकरी से जड़ी मामले सुनने को मिलते रहते हैं हलाक इन पर नकेल कसने के लिए उत्पात विभाक के ओर से जीतोर कोशिश की जा रही लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही बलकी विल्टा सराब तसकर के द्वारा तसकरी के लिए आए दिन नई-नई तरीकों का निजात किया जा रहा बता दे कि ताजा मामला बिहार के बांका के बढ़ा हाट थाना के नेमुआ मोड का है जहां पुलस के द्वारा वहां चेकिंग के दोरान एक टाटा एस मैचिक पारसल वैंसे बोडियों के नीचे से पैतालस कार्टन विदेसी सराब बरामत किया गया है हालाकि इस दोरान किसी के गिरफतारी नहीं की जा सकी फिलाल पुलिस के दोरा सराब और वहां निबंधन संख्या WB23E2833 को चप्त कर लिया गया है और गारी के मालिक और फरार चालक के विरुद अब योग दर्ज कर कारवाई की गई है राचे के कई जिलो में बारिस की संभावना प्रदेश में इन दिनों मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है बदलते हालात के बीच में प्रदेश के कई जिलो में बारिस की संभावना जताई गई है कई जिलो में बारिस को लेकर अलर्ट भी जारी किया जा रहा हलाकि मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट में 17 सितंबर और 18 सितंबर को प्रदेश में बारिस की संभावना से इनकार किया गया है लेकिन प्रदेश के उत्तरपुर्व दक्षिन पशिम दक्षिन मध्य जिलो के कुछ स्थानों पर बारिस होने की संभावना चताई गई है मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के नुसार प्रदेश के दक्षनी पश्मी मौनसून में कमी देखने को मिलने वाली है जिसके कारण मौनसून टर्फ लाइन रेखा बिहार से होकर गुजर रही है जिसके कारण कम दवाव का छेतर बन रहा यह टर्फ लाइन रेखा राजस्थान मध्यप्रदेश के पुर्वी भागों से होते वे उडिशा के संबलपुर और बंगाली के दिग्गा से बंगाल की खारी की ओर जा रही है महीं एक चक्रवातिय परिश संचरन का छेतर भी बन रहा जो की दक्षनपुर्व राजस्थान से पश्चिम उत्तर पश्चिम की ओर बना हुआ है अगले 24 गंटे के दौरान मध्य बिहार और उसके आसपास के जिलो में बारिश होनी की संभारना जिताई जा रही है सूबे के 15,632 नीजी स्कूलों को मिला ओनलाइन अनापती प्रमान पत्र रजसरकार से अब सूबे के स्कूलों को अनापती प्रमान पत्र लेना अनिवारे कर दिया गया है ऐसे में सूबे के 15,362 नीजी स्कूलों को भौतिक सत्यापन के बाद ओनलाइन अनापती प्रमान पत्र दिया गया है आपको जानकारी के बता दे कि बीते दो सालों में NOC के लिए कुल 49,527 नीजी स्कूलों के द्वारा ओनलाइन आवेदन किया गया था एसे में बाकी बचे सेश 15,165 नीजी स्कूलों को NOC लंबित है मालूम हो कि राजिस सरकार के दोरा जिन नीजी स्कूलों के दोरा NOC ले लिया गया हो वो CBSC व आईसी एसी सिर्मानता प्राप्तित लेने के लिए स्कूल में आवेदन कर सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दी कि CBSC के दोरा वर्स 2024 की मानिता के लिए तिथी को बढ़ा कर 30 अक्टूबर तक कर दिया गया है चिंजलों से मानिता लेने के लिए सबसे आद आवेदन आई हैं उनमें विहार की राजधानी पटना भागलपूर गया और मुझपरपुर्श शामिल है मनीश कर्षप के लिहाई के लिए अमिस्सा से गुहार बिते दिन ग्रीह मंत्री अमिस्सा की जंजारपूर में आयुजित रैली में मनीश कर्षप की मा मधु देवी भी मनीश कर्षप की रिहाई की गुहार लगाने के लिए अमिस्सा से मिलने पहुंची थी लेकिन वो इस तोरान ग्रीह मंत्री से मिल नहीं पाई बतादी कि मनीश करशब की मा के दौरा अमसा को एक पत्र दिया जाना था जिसमें उन्होंने अपनी बेटे की बेगुनाही की बात की थी और साथ ही यह भी मांग किया था कि इस पूरे मामले की CBI जांच कड़ाई जाए इसके लावा स्लेटर में मनीश करशब पर लगे NSA को खटाने की भी मांग की गई थी बतादी कि मधुदेवी का कहना है कि उनका बेटा नर्दोश है उसे जूटे केस में फसाया गया है पत्र में कहा गया है कि बिहार सरकार और तमिलाडू सरकार की मिली भगत से मनीश करशब पर NSA लगाये गया है जेडिउ और आरजडी पर ग्रीह मंतरी अमत साह का तीखा तंज बीतदन ग्रीम मंत्री अमिस्ता के दोरा बंधुबनी के जंजार पुर में जंसभा को संबोधित करते वे नितीश कुमार की पार्टी जे डियू और लालु यादव की पार्टी आरजे डी पर जम कर तीखा तंज कसा गया उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्र इनितीश कुमार और राजस सुप्रीमो लालो पृषाद यादव तेल और पानी की तरह हैं जो कभी एक नहीं हो सकते बलकि तेल पानी को मैला कर देता है उन्होंने कहा कि जो स्वार्थी गडबंधन बना है उससे बिहार में फिर जंगल राज लालो पृषाद एक्टिव हो गए हैं और मुख्यमंत्र इनक्टिव हो गए हैं ऐसे में लोगों को यह समझ आता है कि बिहार कैसे चलेगा नितीश कुमार को लालो यादव का ब्रश्च चार्थ नहीं दिख रहा उन्होंने इसे छिपानी के लिए इंडिया एलाइंस का न वाले चुनाव में 40 की 40 सीटे एंडिये चीतेगी ग्री मंत्री के बयान पर राबरी का पलटवार बीदेदन ग्री मंत्रे अमिस साह के द्वारा मधुवनी के जंजार पूर में जनसभा को संबोधित करते वे बिहार के मुख्यमंत्र नितीश कुमार और राजस सुप्रीमो लालो पुषाद यादव पर जमकर हमला बोला गया उन्होंने कहा कि लालो यादव और नितीश कुमार तेल और पानी की तरह हैं जो कभी एक नहीं हो सकते वहीं अमिस साह किस बयान पर अब भिहार की पुर्व मुख्यमंत्री राबरी देवी के दोरा पलटवार किया गया ह राबरी देवी ने कहा कि तेल में पानी मिलाने का काम बन्या का है बन्या और वैपारी तो वो खुद हैं तेल पानी मिलाते होंगे इसलिए सब के बारे में सोचते हैं कि तेल पानी वाली पार्टी है उन्होंने कहा कि नरिंद्र मोदी को इंडिया कहने में शर्माता है उन् उठवा लेंगे किसे मरवा देंगे इनका कोई ठीकारा नहीं है ये बात पूरी दुनिया चानती है राबली देवी ने कहा कि कितना मोधी आएंगे कितना मोधी जाएंगे उनके कहने से मोधी आएंगे देश के लोग क्या उनके मुठी में है ये लोग ना रोजगार देंगे और नमेंगाई रोकेंगे इस योजना के तहट कारीगड़ों को मिलेगा 15,000 रुपे का टूल कीट और स्टाइपेंड आज यानी की 17 स्टमबर को देश के प्रधान मंतरी नरंद्र मूदी के दौरा पी-म विश्वकर्मा योजना की शुरुवात की जाने वाली है बतादिक इस योजना पर सरकार के दौरा कुल 1300 करोर उपे खर्च किये जाएंगे ताकि कारीगड़ों को आर्थिक सहायता अपलत करवाया जा सके मालम हो कि अगर हम इस योजना के लक्षे की बात करें तो इस योजना का लक्ष है कि कारीगड़ों का विकास किया जाए और उन्हें आतनर्भर बनाया जाए बतादे कि इस योजना के तहतला भारती को एडवांस ट्रेनिक दी जाएगी और साथ ही उनके इस योजना में पडिवार का केवल एक सदर्शे ही पीम विश्वकर्मा योजना के अधिकारिक पोटल पर जाकर आविदन कर सकता है भारत के तिहास में आज की तारीख है कहीं कार्णुस दर्च हैदराबाद रियासत का उनी सो अरतालिस को भारत में विला हुआ इस यूनिट गरुर कमांडो कांगो के सांती मिशन पर 2006 में रवाना हुए भारती प्रिधान मंतरी डॉक्टर मनमोहन सिंग ने 2006 में क्यूबा के अस्वस्त राश्रपती फिदेल कास्तरों से मुलाकात की विश्व कप हौकी में 2006 में भारत को इक ग्यारवा स्थान मिला जहाज रानी राचे मंतरी के एच मुनियप्पा ने 2008 में विश्व कर्मा राश्रिय पुरुसकार एवं राश्रिय सनवच्छा पुरुसकार 2006 प्रदान किये किंद्री सतर्ता आयोग ने 2009 को 123 ब्लहस्ट सरकारी अधिकारियों के नाम अपनी वेबसाइट पर जारी की दली की दो और बिहार के 18 विधान सभा सीटों के लिए उपचनाव संपन हुए कोडिया ओपन सूपर सिरीज 2017 में जीतने वाली पहली भारतिय सटलर पीवी सिंधू बनी मशूर भारतिय कलाकार गगेंद्र नाथ तैगोर का जन्म आज़ी के दिन 17 सितंबर अठासो और सरसरक हुआ था भारत के आजादी के लिए संखर्ष करने वाले चत्रसगर के स्वतंता सिनानियों में से एक वामन राव बली राम लाखी का जन्म आठासो बहत्तर में हुआ प्रसद भारतिय चितरकार मकबूल फिदा हुसेन काक का जन्म 1915 में हुआ भारतिय सक्षा सास्तरी अमर चितरकथा के संस्थापक अनन्त पै का जन्म 1929 में हुआ भारत के प्रसद वायलीन लालगुडी जैर्मन का जन्म 1930 में हुआ भारतिय आध्यात्मिक नेता भक्ती कारू स्वामी का जन्म 1935 में हुआ भारतीय राजनेता और वर्तमान प्रधान मंत्री नरिंदर मोधी का जन्म 1950 में हुआ भारत के स्पिरर रवी चंदरन अस्वन का जन्म 1986 में हुआ था वाल पर में आज हम बात करेंगे 36 गर में G20 बैठक के बारे में सोसल मीडिया पर कहीं सूचना वारल होती है लेकिन सभी सच हो ये जरोरी नहीं है इसी करें में आज हम बात करेंगे 36 गर में G20 बैठक के बारे में दरसल पी आईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एड़ रेट आई एन सी सी 36 गर ने फर्जी दावा किया है कि इसी 36 गर में G20 की कोई बैठक नहीं हुई पी आई बी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि पच्छेस चब्रस फरवरी 2030 को एड़ रेट आई आई एम रायपूर में दो दिवस्य युवा बीस परामर्ष्ट कारेक्रम का सफलता पुरवक आयूजन हुआ था वाई बीस जी बीस का अधिकारिक सभागिता समों है वाट्सअप पर ग्रूप कॉल्स के लिए कंपनी दे रही ये शांदार अपडेट वाट्सअप कॉलिंग एक्स्पीरियंस को और बहतर करने के लिए एप में कुछ बदलाव कर रहा है ये आप कॉलिंग सुरू करते ही एक साथ एकतिस लोगों को एड़ कर पाएंगे वर्तमान में आपके वल 15 लोगों को ही श्रुवाद में एड़ कर सकते हैं फिरस नंबर को 32 तक बढ़ा सकते हैं अगर आप ये वाट्सअप के तमाम अब्रेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो लेकिन भारतिय वायुसेना का पहला C-295 पड़ेवन विमान का ग्रूप कैप्टन पी असनेगी के दोरा स्पेन से भारत के लिए उड़ान भरली गई लेकिन भारत के वड़ोदरा पहुचने से पहले यह विमान माल्टा, मिस्र और भारीन में रुकेगा बता दे किस विमा प्रतियोगी परिक्षा में काम आएंगे सवाल इतिहास, विहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेर्स और भूगोस रहेंगे पूछेगे पांचो सवाल में आपने कितना सही उत्तर्दी आक्रिपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमारा पहला सवाल है, हाली में किसने राश्ट्र व्यापी, स्वास्ति सेवा, योजना, आयूसमान, भव, अभियान का सुभारम किया है? आप्शनी प्रिधान मंत्री नरिंद्र मोदी, आप्शनी राश्ट्रपती मुर्मूर, आप्शनी योगी आदित्यना, आप्शनी स्मृति इरानी इसका सहीुत तरह ओप्शन भी राश्टरपती मुर्मुर। अगला सवाल, हाली में कहां में चौथी जीबी सतत वित्तिकारे समुकी बैठक सुरू हुई है। ओप्शने इंदौर, ओप्शन भी दिल्ली, ओप्शन सी वारानसी, ओप्शन डी एहमदाबाद। इसका सहीुत तरह ओप्शन सी वारानसी, अगला सवाल, बिहार से प्रकाशित होने वाली प्रथम हिंदी द्यानिक समाचार पत्र का नाम क्या है? ओप्शन E सर्च लाइट, ओप्शन B आड्यावर्त, ओप्शन C सर्व हितैसी, ओप्शन D सदा A आग इसका सहीुत तरह ओप्शन C सर्व हितैसी, अगला सवाल, वा प्रथमोगल बाद सा कौन था जिसने अपना राज अविशेक बिहार की राजधानी पट्टा में किया था? ओप्शन E बहादर्शा, ओप्शन B फर्रुग खसियर, ओप्शन C मुहमत सा, ओप्शन D शा जहां इसका सहीुत तरह है ओप्शन B फर्रुग खसियर, अगला सवाल, हिमाले से आने वाली गंगा की सहायक नदियों में सबसे लंबी नदी कौन है? ओप्शन E बुढ़ी ओप्शन B महानन्दा, ओप्शन C गंड़क, ओप्शन D बागमती, इसका सहीुत तरह है ओप्शन B महानन्दा, बेते दिन हमारे दरह पूछी का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने पनजाब, हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था, जिन्हो इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके अनुसार आज भारत और श्रिलंका के बीच होने वाले एसिया कब 2023 फाइनल में किस्टीम का फलरा भारी है, अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं, आज के लिए इतना हैंगर के लिए गवाब!